आदाब नाजरीन, Siasat TV के बेहद ख़ास प्रोग्राम Hyderabadi Sitare में मैं आपका मेज़बान KBJani इस्तकबाल करता हूँ। दोस्तों, मर्द की मेहनत ही ज़ीनत है जिसमें बरकत भी है। औरत घर की ज़ीनत है जिसमें ज़िंदगी का सुकून है, और मियाँ बीवी की मोहब्बत ही खुशहाल ज़िंदगी की अलामत है। मियाँ बीवी की नोक झोंक में, शरारतों में ज़िंदगी का फ़लसफ़ा और सलीक़ा छुपा है। नाजरीन, आज हम ये सारी बातें इसलिए कह रहे हैं क्योंकि आज की हमारी मेहमान गोल्डन हैदराबादीज़ की खिचड़ी सीज़न वन और टू फेम ज़ीनत यानी Swati Mandal हैं,
ऊपर वाले का दिया सब है मेरे पास, डिप्रेशन, टेंशन, मुसीबत, हैरानी, परेशानी, अफसोस, गम सब है मेरे पास, मेरे को कुछ भी नको। ए ऊपर वाले बस तू एक चीज उठा ले।
किसको?
इसको।
जिन्होंने मियाँ बीवी के चुलबुले और चटपटे अंदाज से हैदराबादी लबो लहजे का अच्छे ढंग से इस्तेमाल करते हुए सोशल मीडिया इस्तेमाल करने वालों का दिल मोह लिया है,
अरे कैसी जवानी है जी तुम्हारी, हाँ? और मर्द आदमी बोल तो कैसा रहना, ऐसा ठंडा पानी में हाथ डालते कि पानी ऐसा बुड़बुड़ उबलना।
तो आइए खिचड़ी की ज़ीनत Swati Mandal से आपकी मुलाकात करवाते हैं।
आपका बहुत बहुत खैर मकदम किया जाता है हमारे इस प्रोग्राम में। स्वाति मंडल जी आप आई और काफ़ी दिनों के बाद, देर आए दुरुस्त आए, आप आ तो गए, बहरहाल बहुत बहुत वेलकम किया जाता है हमारे इस प्रोग्राम में।
शुक्रिया आपका एंड uh, uh, मेरी तरफ से स्वाति मंडल की तरफ से आप सबको अस्सलाम वालेकुम, नमस्ते, सत श्री अकाल, आदाब। और फाइनली uh, मैं आ गई आपके शो में। मेरे को बहुत बहुत टाइम से ख्वाहिश थी, सो, आप लोग अभी खुश होंगे एंड आप तो बहुत ज़्यादा खुश होंगे <laughs> फाइनली कि नहीं, दिल से मेरे को तमन्ना थी एक दिन आने आना है, आपके साथ इंटरव्यू करना है। फाइनली आ गए, माशाल्लाह, अब अच्छा जाएगा इंटरव्यू।
बिल्कुल इंशाल्लाह। चलिए शुरुआत मैं चाहता हूँ कि आपके फैमिली बैकग्राउंड से करूँ, तो फैमिली बैकग्राउंड के बारे में और फिर आपके एजुकेशन के बारे में आप ज़रूर बताएं।
जी। ओके, तो अभी ऐसा है कि मेरी जो फैमिली बैकग्राउंड है बहुत सिंपल जैसी आ, होते हैं। मेरे डैड का टेक्सटाइल बिजनेस है एंड uh, मेरी मॉम हाउसवाइफ है, मेरा एक छोटा भाई है एंड uh, और uh, मैं मेरा जो एजुकेशन बैकग्राउंड है, मैं एक ग्रेजुएट हूँ, बीकॉम किया हुआ है मैंने, तो हाँ दैट इज़ इट. और मैं बचपन ही बचपन जो है मेरा उड़ीसा में मैं पैदा हुई हूँ। और यहाँ पे आप अब बहुत लोगों का ऐसा रहेगा कि हैदराबादी कैसे हो गए इन्हों जब पैदाइश यहाँ के नहीं है, मगर मैं अपने आप को पूरा हैदराबादी ही मानती हूँ क्योंकि मेरी पैदाइश उड़ीसा में ज़रूर हुई है, मगर मैं आ, कितने शायद मैं ग्यारह बारह साल से मैं यहीं पे हूँ। ग्यारह बारह साल मेरी उम्र, अब आप मेरी उम्र न को पूछो, ग्यारह बारह साल की जब मैं थी तब यहाँ आए।
ओके। <laughs>
मेरी सेकेंडरी स्कूलिंग, मेरा इंटर, मेरा ग्रेजुएशन सब कुछ मेरा यहाँ हुआ है। तो हाँ, आप मेरे को यही का बोल सकते हैं अब तो।
बिल्कुल, आप यहीं की हो गई हैं और यहीं पर आप वीडियोस में काम कर रही हैं और बहुत अच्छे अंदाज में आप परफॉर्म भी करती हैं।
राइट जी।
तो एक सवाल मैं जानना चाहूँगा, वो ये कि आप टिकटॉक के वीडियोस बनाते बनाते फिल्मों की तरफ रागिब होना, वो किस तरह हुआ, हमें आप ज़रूर बताएं।
हम्म। हाँ, तो ये बहुत सारे लोगों का सवाल आप पूछ लिए आज मेरे को, क्योंकि कैसा होता है ना, जब लोग पूछते हैं तो आप हर एक एक को जाके नहीं बोल सकते। तो ये एक बहुत अच्छा प्लेटफॉर्म है जहाँ पे मैं आपसे इसका जवाब देके बहुत सारे लोगों का कंफ्यूजन दूर करूँगी। इतने सारे सवाल सबके हम जवाब नहीं दे सकते, बट um, आपने जैसे पूछा कि टिकटॉक करते करते, एक्चुअली टिकटॉक से भी पहले होता था डब स्मैश, अगर आपको मालूम। डब स्मैश में भी अपन डब स्मैश में भी अपन लिपसिंग करते थे।
जी बिल्कुल मालूम है।
मैं वो और टिकटॉक ये सब ऐसे ही मैं मज़े के लिए बनाती थी। मेरे को अपने एक्सप्रेशंस देख के मज़ा आता था कि हाँ कोई हीरो के कोई हीरोइन के लिपसिंग पे अपन कर रहे, अपन अच्छे भी दिख रहे हैं उसमें, ऐसा होता था। फिर मेरे को जो पहला मेरे को जो ऑफ़र आया वो मेरे एक फ्रेंड के भाई जो डायरेक्टर है, मेरी किस्मत अच्छी है कि वो देख लिए एंड then उन्होंने बोला कि ऐसा ऐसा है, मगर वो तेलुगु था। अब मेरे को इतनी अच्छी तेलुगु आती नहीं थी, अब आती, सीख ली मैं। सो, तेलुगु का उनका जो था एक छोटा सा शॉर्ट फ़िल्म था, वो शॉर्ट फ़िल्म के लिए मैं बोली चलो एक्टिंग है, और मेरे को क्या है ना नई नई चीज़ें मतलब ट्राई करना मेरे को बहुत अच्छा दिखता, तो मैं बोली हाँ ये करेंगे। फिर अपन वो शॉर्ट फ़िल्म करें फॉर द फ़र्स्ट टाइम, और तेलुगु में था, डबिंग कोई और करे, मैं सिर्फ लिपसिंग करी, पर लोग इम्प्रेस हो गए कि हाँ इनका मतलब जो है तरीका अच्छा है, इन्होंने जैसा दिखा रहे अपनी शक्ल पे एक्सप्रेशन इनके बहुत अच्छे खुल के दिख के आ रहे, जबकि इनको लैंग्वेज का कुछ आ रहा भी नहीं समझ में। वैसी शुरुआत हुई एंड uh, बस इसके बाद किस्मत अच्छी चमकी एंड लोग मेरे को बुलाने लगे। फिर मैंने बोला कि हाँ चलो तेलुगु में लोग कर रहे तो अपन तेलुगु अच्छे से सीखेंगे। उसके बाद uh, तेलुगु करते करते बहुत छोटे मोटे मैंने तेलुगु में काम किए, एक फिल्म किया जो अनफॉर्चुनेटली रिलीज़ नहीं हो पाई, मगर फिर भी मेरे को कोई रिग्रेट नहीं है लाइफ में, क्योंकि अभी भी मैं अच्छा ही कर रही हूँ, जो भी कर रही हूँ, आगे और अच्छा करूँगी इंशाल्लाह।
बिल्कुल। नहीं, ये जो आप वीडियोस जो बनाते थे आप, टिकटॉक हो या डब मैच हो, तो आपके जहन में ये कहीं पे भी नहीं था कि भाई इसको मैं आगे अपने एक्टिंग के तौर पर इसको कैरियर के तौर पर चुनूं, या फिर मैं एक्टिंग से जुड़ूं, या फिर फ़िल्में करूं या वीडियोस करूं, ये आपके जहन में कहीं भी था या नहीं?
हम्म। जी। हम्म। ये मेरे जहन में बचपन से था।
अच्छा।
<laughs> मेरे को बचपन से, आप जैसे कि लोगों का रहता ना कि आप बेटे क्या बनना चाह रहे हैं, मैं सबको बोलती थी मैं हीरोइन बनना चाह रही हूँ।
ओके।
मेरा बचपन से था कि हीरोइन, और घर वाले रिश्तेदार मजाक में लेते थे। अब आजकल के बच्चे कैसे, कोई नाचता है तो बोलेंगे हाँ मैं बड़ी होके ये बनूंगी, कोई अच्छा बात करता है तो हाँ मैं कॉमेडी करूँगा। बोलने के लिए सब सब बोलते हैं, पर घर वाले तो मजाक में लेते, कोई सीरियस नहीं लेता था मेरे को। बट मेरे को मेरे जहन में शुरू से था, जब से मैं समझना सीखी और जब से मेरे को ये जो, जो अपन टीवी में शोज़ देखते वगैरह, तो वैसा था। आप यकीन नहीं करेंगे, जब उस ज़माने की बात करी, मैं नाइन्टीज़ के हूँ, नाइन्टीज़ में मे, मेरी जो है मैं मैं पैदा हुई थी। गोविंदा और करिश्मा का जो उस टाइम पे जो क्रेज़ था, जो जोड़ी थी, उस टाइम से मैं फ़ैन हूँ उनकी, और मेरे को करिश्मा कपूर की तरह बनना बनने का था। मेरे को आज तक इतने इतने हीरोइंस सब अच्छे हैं, खूबसूरत है, टैलेंटेड है, मगर करिश्मा कपूर के जैसी मेरे को आज तक कोई नहीं दिखी। बिकॉज़ मेरे को लगता था उनके एक्सप्रेशन, उनका उनका जो बॉडी लैंग्वेज है, उन जो जो तरह से वो बोलते हैं, मेरे को सब ऐसा दिखता था ये एक परफेक्ट हीरोइन मटेरियल है, तो रहना तो इनकी तरह रहना, नहीं तो नहीं रहना, ये मेरी सोच थी। और अब भी कहीं ना कहीं आपको मैं बताऊंगी, जब भी मैं सेट पे एक्टिंग करती हूँ, मेरे जहन में आज के जितने भी मेरे दौर के जो लोग हैं, मेरे को नहीं मालूम कि मैं इन्फ्लुएंस नहीं होती हूँ। मेरे को उस टाइम के जैसे माधुरी दीक्षित, एंड करिश्मा कपूर, जूही चावला, रानी मुखर्जी, काजोल, इन लोगों से मैं बहुत ज़्यादा इंस्पायर होती हूँ आज भी। जितना मेरे को एक्सप्रेशंस वगैरह उन लोगों के में दिख के खिल के आते ना, मेरे को वो वाली एक्टिंग दिखाना है, क्योंकि मेरे को उस टाइम से मैं पागल हूँ, मतलब मेरे को यही करना है और इसी के लिए मैं बनी हूँ। तो आप जो जहन की बात करें, वो तो मेरा बचपन से था। आईने में भी देख के मैं नाचती थी, मैं एक्सप्रेशंस देती थी, मेरे को लगता था, आप बिलीव नहीं करेंगे, मैं एक एक लाइन को तीन चार तरीके से बोलने की कोशिश करती थी कि मैं कर पा रही हूँ कि नहीं कर पा रही हूँ। तो ऐसा तो मेरे को बस अगर मैं कभी कुछ बनी भी, कुछ ज़्यादा मैंने बड़ा किया, इंशाल्लाह मैं करूँगी, तो ये मेरे आ, हमेशा से इंस्पिरेशंस रहेंगे।
आपने बताया कि आपका जो ड्रीम था आप हीरोइन बनो, लेकिन वो अभी हो नहीं पाया।
जी। हम्म। हाँ।
जो आपकी शुरुआत हुई वो तेलुगु मूवी से, अनफॉर्चुनेटली वो रिलीज़ नहीं हुई।
जी। नहीं हुई। <laughs>
उसके बाद फिर आप गोल्डन हैदराबादी से जुड़ी, जिसमें आप अब्दुल रज़ाक साहब के साथ बहुत ही अच्छे अंदाज में बीवी का रोल निभा रही हैं।
हम्म। हम्म।
लेकिन हीरोइन का जो ख्वाब होता है वो अधूरा का अधूरा है। आप क्या मानती हैं, क्या ये जो आपका ख्वाब है गोल्डन हैदराबादीज़ को जब देखती हैं ज़ीनत के रोल को, वो तो बिल्कुल डिफरेंट रहेगा ना?
जी। जी। हम्म। डिफरेंट वो है, मगर वो भी कैरेक्टर है ना, कैरेक्टर वो भी कैरेक्टर है। हाँ, वो अलग आपकी बात है कि अब जैसे कि देखो मैंने आपको बोला हीरोइन, तो आपके दिमाग में क्या आया? बॉलीवुड, टॉलीवुड, बड़ा पर्दा, है ना। बट मेरे को क्या है, हम छोटे छोटे से छोटे मतलब यूट्यूबर में भी अगर लोग आपको जान रहे हैं, पहचान रहे हैं, आप नाम बना रहे हो, तो वो आपके टैलेंट से बन रहा है ना। तो किसे मालूम कि मेरे को इसके थ्रू ही मेरे को बड़ी अपॉर्चुनिटी मिले। कल को आप दोबारा मेरे को इंटरव्यू करने बुलाओ और मेरे को बोलो कि लास्ट टाइम आप यूट्यूबर बन के आई थी, अब आप हीरोइन बन के आई, मगर मैं आ रही हूँ आपके शो में।
अरे वाह वाह वाह, बिल्कुल।
<laughs> देखो हम्बलनेस कितना है, फिर भी आ रही हूँ मैं।
वाह वाह वाह, बहुत अच्छी बात है।
<laughs> नहीं, बट मेरे को हमेशा से एक अलग अपनी पहचान बनाने का है, नॉट कि मैं एक औरत हूँ तो अलग से मैं दिखाना चाहती, ये सब कुछ भी नहीं। मेरे हिसाब से सब सेम है। ये है, अगर आप में टैलेंट है तो आप कुछ हो, अगर आप में टैलेंट नहीं है, चाहे आप बहुत कुछ हो, मगर मेरी नज़र में आप कुछ नहीं हो। मेरा सिंपल है। तो ये मैं डायरेक्ट मैं ऐसे ही लोगों को ट्रीट करती हूँ, चाहे कितने भी आप कुछ बड़े शख्स हो, आप में टैलेंट है तो मेरी नज़र में मैं आपको ऊपर पलकों पे बिठा के रखूँगी, अगर आप इस टाइम पे कुछ भी ना हो, मतलब जनरली। लेकिन थोड़े मतलब ऐसे होते हैं ना कि टैलेंट नहीं है, मेरे को बहुत बुरा दिखता कि जो टैलेंट है वो कुछ नहीं कर पा रहा है ना, जिनके पास टैलेंट नहीं है सिर्फ नाम के उसमें वो कुछ कर रहे हैं, चाहे वो बॉलीवुड टॉलीवुड किधर भी, हर किसी की बात कर रही हूँ मैं, वैसा है। मगर हाँ, मैं अभी अभी आप ऐसा बोले कि आपका ख्वाब पूरा नहीं हो पाया, अभी तो शुरुआत है मेरी।
नहीं नहीं, एक सवाल मैं जोड़ना चाहूँगा, वो ये कि आप जो मानती हैं कि जो आर्टिस्ट सोशल मीडिया पर कामयाब होता है उसको बॉलीवुड तक पहुंचना आसान हो पाएगा या आसान हो जाएगा, आप क्या मानती हैं?
जी। हम्म। राइट। देखिए, अभी भी मैं आपसे पहले ये क्लैरिटी लेना चाहूँगी, आपने जो बोला, जो ये सोशल प्लेटफॉर्म यूट्यूब इंस्टा हो गए, इससे आपका ये अ, मानना है कि अपनी हैदराबादी आप फील्ड की बात कर रहे हैं या आप बस यूट्यूबर्स की बात कर रहे हैं, मतलब कोई भी हिंदी तेलुगु कुछ भी?
नहीं, देखिए, जो बॉलीवुड है, टॉलीवुड हो, ये मूवीज़ की मैं बात कर रहा हूँ, तो ये भी एक इंडस्ट्री है और फिर सोशल मीडिया जैसा यूट्यूब चैनल्स है, उसकी भी एक इंडस्ट्री हो गई है।
हम्म। हाँ। हाँ। करेक्ट।
तो आप क्या मानती हैं, क्या भाई सोशल मीडिया में जो हिट होता है वो बॉलीवुड तक भी पहुंच सकता है और अपने आप को मनवा सकता है?
हम्म। बिल्कुल, अगर आप में टैलेंट है जैसे मैंने कहा तो, और वो बोलते हैं ना कि एक जौहरी को मालूम रहता है हीरे की परख कैसा करना है, तो मेरे हिसाब से अगर सही इंसान आपको देख ले और आप सही जगह पहुंच जाओ, बस आप वहां से सिर्फ अपना काम दिखाओ लोगों को। अभी भी आप काम ही कर रहे हो तो जो आपका जो सवाल है ना, मैं कॉन्ट्राडिक्ट करके आपको आंसर कर रही हूँ, मतलब मेरे जवाब ऐसा साफ सीधा नहीं आ रहे होंगे, मगर आप समझ रहे होंगे मैं क्या बोलना चाह रही हूँ, आप लोग अभी समझ रहे होंगे मैं क्या बोलना चाह रही हूँ। तो मेरा ये कहना है कि सोशल साइट हो, छोटा यूट्यूबर यूट्यूब मतलब चैनल हो या जो भी हो, अगर सही इंसान की नज़र में आप आ गए, बस आपकी किस्मत चमक गई, क्योंकि उसको मालूम होएगा कि ये इंसान बहुत कुछ कर सकता है, इसमें टैलेंट है। तो आप अभी यूट्यूबर, मैंने बहुत ऐसे यूट्यूबर्स को देखा है ना, छोटे छोटे, मतलब एक हज़ार दो हज़ार से शुरू होके अब मिलियंस में है, चाहे वो मुंबई दिल्ली के हो, जिधर के भी हो, अब ओटीटी में आ रहे हैं, नेटफ्लिक्स, अमेजॉन, इधर उधर। एंड I hope कि हमारे हैदराबादी जो अपनी अपनी ये फील्ड है इंडस्ट्री, यहाँ के भी हम भी कहीं दिखाई देंगे बड़े बड़े पर्दों पे। I wish आप जो कह रहे हो वो सच हो, होगा, टैलेंट हो तो होगा।
नहीं, कितने लोग अभी सोशल मीडिया से अगर बॉलीवुड जाएंगे या फिर टॉलीवुड पहुंचेंगे तो ये अपने आप को मनवाएंगे, हिट हो जाएंगे, आपको क्या लगता है?
हम्म। हम्म। <laughs>
ये वक्त <laughs>
<laughs> ट्रिकी क्वेश्चन, बट मैं आपसे ये पूछना चाहती हूँ कि मैंने जब बोला कि टैलेंट है तो आप कुछ बनोगे या आप हो पाओगे, तो आपको पता है ना कि हमारे हैदराबाद इंडस्ट्री में टैलेंट है?
बिल्कुल है, तभी तो आप यहाँ पर सामने हैं।
हाँ। <laughs> तो राइट, अगर शिद्दत से आप कर रहे हो, टैलेंट है तो पहुंच जाएगी। अब मैं कौन जाएगा, क्या बनेगा टॉलीवुड में, मैं कोई नहीं होती किसी को कुछ बोलने का, मगर आप मेरे को ज़रूर आप तेलुगु इंडस्ट्री या हिंदी इंडस्ट्री में ज़रूर देखेंगे और बहुत जल्दी।
बिल्कुल, हम तो यही उम्मीद करेंगे कि आप एक टॉलीवुड, बॉलीवुड बल्कि हॉलीवुड पहुंच जाएं और वहाँ पे अपने फ़न का लोहा मनवाएं और अपने आप को मनवाएं।
हम्म हम्म।
हमारी तो ये ख्वाहिश है।
जी।
इससे हटकर हम बात करेंगे आज जो आप बहुत ज़्यादा पॉपुलर हो गई हैं गोल्डन हैदराबादीज़ के खिचड़ी सीज़न वन और टू के ज़रिए, जो अब्दुल रज़ाक साहब बहुत अच्छे आर्टिस्ट, उनके साथ आपका जो परफॉर्मेंस होता है बहुत ही ज़बरदस्त होता है।
जी। जी।
आ, वो एक चीज़ ये है कि आप लोग आजकल के जो जुड़े हुए मसाइल को, मियाँ बीवी की नोक-झोंक को जो आप लोग हाईलाइट करते हैं, आ, इसकी जो स्क्रिप्टिंग करते हैं वो कौन करते हैं?
ये रज़ाक करते हैं और पूरी स्क्रिप्टिंग रज़ाक करते हैं और साथ में उनको टीम भी हेल्प करती है।
अच्छा,
रज़ाक जब लिखते हैं तो रज़ाक सबका सलाह लेते हैं कि यहाँ पे मैं ये कर रहा हूँ तो कैसे करें। तो हमारे टीम में जो समीर है, आप देखते होंगे दोस्त का कैरेक्टर ज़्यादा निभाते हैं, समीर रज़ाक साथ में बैठ के स्क्रिप्टिंग करते हैं, मोस्टली रज़ाक लिखते हैं। तो मेरे तक बस वो जब आता है मैं पढ़ के अपना कैरेक्टर इम्प्रोवाइज करके मैं कर लेती हूँ, बट पूरा श्रेय राइटिंग का वगैरह टीम और रज़ाक का ही है।
ओके।
जी।
लेकिन आप इतनी बखूबी रोल निभाती हैं तो मैं समझता हूँ आप तो बैचलर हैं, उसके बावजूद भी जो बीवी का जो एटीट्यूड होता है, बीवी का शक शुबा या फिर जो गुस्सा करना, ये जो सारी चीज़ें आप बखूबी निभाती हैं, उसके पीछे क्या फ़लसफ़ा है?
जी। हम्म। हाँ।
आप किन लोगों को देखकर इस तरह का रोल कर रही हैं?
हम्म।
या आपके फैमिली में इस तरह के लोग हैं या पड़ोस में है?
देखिए, मियाँ बीवी हर जगह सेम होते हैं। मियाँ बीवी जो होते हैं, हाँ, वो ऐसे ही होते हैं। मियाँ बीवी में नोक-झोंक होता है, प्यार होता है, खटास और मिठास दोनों एक जगह होगी तभी आप मियाँ बीवी कहलाओगे। तो ये मैं अपने घर या किसी के घर से नहीं, मैं जहाँ हस्बैंड वाइफ देखती हूँ ये रहता ही है। मेरे को नहीं मालूम क्यों, मगर वो वैसी केमिस्ट्री बनी रहती है हस्बैंड वाइफ में। अगर ऐसा नहीं है तो सोचो कुछ गड़बड़ है, ये मियाँ बीवी तो नहीं हो सकते, मेरे को ऐसा दिखता। एंड जहाँ से आप बोले कि आप तो बैचलर है एंड uh, इतना बाखूबी से आप कैसा निभाते कैरेक्टर बोले तो एक चीज़ तो एज एन आर्टिस्ट आपको भी मालूम, हम लोग कहीं पर भी जाते हैं हम लोग सबको ऑब्जर्व करते हैं और हम लोग का ऑब्जर्वेशन ऐसा रहता है कि अभी आप किसी को देख भी रहे हो तो उसको नहीं मालूम कि अपन ऑब्जर्व कर रहे हैं। फॉर एग्जाम्पल अभी आप इतने अच्छे अच्छे आपने कैरेक्टर्स किए हैं, है ना, जो गुल्लू दादा हो गए उनके साथ, या जितने भी अपने हैदराबादी फिल्म मैंने आपको देखे हैं, हर जगह सेम कैरेक्टर नहीं करे आप। तो अब हर कैरेक्टर तो आप रियल लाइफ में नहीं हो ना, है ना। जैसा कि अभी मेरे को अगर कल को कोई बोले आपको एक गूंगी का या अंधी का कैरेक्टर प्ले करना है, वो मैं रियल में तो नहीं होके करूँगी, मगर मेरे को करना, क्योंकि मैं एक आर्टिस्ट हूँ, मैं बाखूबी उसको निभाना, तब मैं जाके एक अच्छी आर्टिस्ट बनूंगी। तो बीवी बनने के लिए मेरे को शादी करने की ज़रूरत नहीं है। मैं एज एन एक्टर अगर आप मेरे को अब मुझे लगा दिए और बोले कि एक किसी एक ना पंचायत के सरपंच का एक्टिंग करो, मैं वो भी करके दिखा दूँगी।
<laughs> जी जी।
उसके लिए मेरे को सही में दाढ़ी उगा के पंचायत में बैठने की लुंगी पहनने की ज़रूरत नहीं है।
जी।
तो दैट इज़ दैट. और सच बोलूँ मेरे को बहुत मज़ा आता है जब मैं ऐसे कैरेक्टर्स करती हूँ। बहुत कम कैरेक्टर्स होते हैं जो आप खुल के मज़े लेके कर सकते
नहीं, एक सवाल यहाँ पर मैं जोड़ना चाहूँगा स्वाति, आप बहुत अच्छे अंदाज में मुझे समझा रही हैं, लेकिन जब आपके वीडियोस आपके होने वाले पति देव देखेंगे
<laughs> जी। हम्म। हम्म। <laughs> जी।
तो तब क्या होगा, वो क्या रियलाइज करेंगे?
ये तो ये तो शायद आपको
देखिए, नहीं नहीं, ये तो आप तो एक्टिंग कर रही हैं, उनको क्या मालूम है?
करेक्ट करेक्ट हाँ, ये बात पे मेरे को ये किस्सा याद आ गया जहाँ पे आ, मेरी जो मम्मी है वो मेरे वीडियोस हमेशा देखती है।
जी।
अभी रिलीज़ हुआ तो आधे घंटे में मम्मी को देखना ही है, नोटिफिकेशन मेरी दादी मम्मी सब देखते हैं।
जी।
तो बोलते हैं बेटे हम तुम्हारे तुम्हारे वास्ते अगर लड़का भी ढूंढना शुरू भी करें और उसको मालूम तो होगा ही, उन्हें खाली Swati Mandal मारना तुम दिखते और तुम कैसे दिखते वो बीवी के रोल में, इन्हें तो पहले हाथ खड़े कर देंगे, अम्मा इन्हें जला के खा लेती मेरे को, इतना सुना रही इन्हें आर्टिफिशियल अगर इतना सुना रही विदाउट इमोशन फीलिंग्स।
<laughs> तो
अब रजाक के साथ सही का तो बहस नहीं है, सोचो मैं एक्टिंग में इतना रियल दिखा रही तो रियल में क्या करूँगी। तो मेरे मम्मी एक बार ऐसे हँसते खेलते मेरे को मजाक में बोले बेटा तुम कैरेक्टर कर रहे हैं बहुत अच्छा कर रहे हैं, हम बहुत प्राउड है आपके ऊपर, मगर तुम्हारी रियल लाइफ में थोड़ी प्रॉब्लम नहीं होगी दूल्हा ढूँढने में। <laughs> वो तो वो मजाक में बोले, बट एक्चुअली आपके बात पे पॉइंट है, लेकिन मिलेगा मेरे को भी कोई मेरे जैसा।
जी जी जी, चलिए हम तो यही उम्मीद करेंगे कि आपको एक समझदार पतिदेव मिले।
जी राइट
चलिए इसी से एक मिलता जुलता सवाल मैं जानना चाहूँगा, वाओ, जिसके ज़रिए आपका जो जवाब रहेगा वो क्लैरिफाई भी कर देगा।
ओके।
वो ये है कि आप जिस तरह का जो कैरेक्टर प्ले करती हैं ज़ीनत का, ज़ीनत में और Swati Mandal में कितना फ़र्क आप महसूस करती हैं?
हम्म जी, देखिए मैं कहूँगी शुरू में मेरे को लगता था ये एकदम ऑपोजिट कैरेक्टर में प्ले कर रही हूँ, मेरा कोई लेना देना नहीं है ज़ीनत के कैरेक्टर से, मगर क्योंकि मेरे को एक्टिंग को लेके इतनी प्यार, इतना मोहब्बत है मेरे को एक्टिंग को लेके, तो मैं उसको बहुत अच्छे से निभाती हूँ। मगर अभी अभी जो मैं सीज़न वन से लेके सीज़न टू में अगर आप मेरे को देखें, इनसाइड में दिखने में तो वही कैरेक्टर है, वही बातचीत, वही लहजा है, मगर अब मैं अपने आप में बहुत ज़्यादा भी नहीं, 40% मैं अपने आप में ज़ीनत देखती हूँ और 60% मैं अपने आप में Swati Mandal देखती हूँ। वो कैकू अगर आप मेरे को पूछे तो मैं आपको बताऊंगी कि जो ज़ीनत कैरेक्टर है इसमें क्या है, वो जो है वो साफ-साफ दिख रहा आपको। अगर उसको शक हो रहा कि हाँ मेरा, अ, ब-, शौहर जो है कुछ तो मेरे से छुपा रहा, चाहे वो मस्करेपन में ही सही, तो उन्हें जिस तरीके से वो बचपना जो दिखाती है ना, अब तो मैं करने नहीं दूंगी ज़ीनत, तो अब ये नहीं करने देना, वो जो मस्करापन है उसमें जो बचपना है वो अभी भी मेरे में है। तो मैं सिर्फ ये चीज़ में नहीं ले रही हूँ कि अगर जो मेरे ह-, हस्बैंड होएंगे आगे चल के, वो सब चीज़ में नहीं, मेरे में वो बचपना है जो ज़-, ज़ीनत में भी है, तो मैं वैसे रिलेट करती हूँ। और बट रियल लाइफ में मैं बहुत ज़्यादा, अम, जो है इम्पल्सिव नहीं हूँ, जिसको I don't know उसको आप क्या बोलेंगे, इम्पल्सिव जो कि ज़ीनत है, अचानक से रो देना, अचानक से चिल्लाना और फिर, अ, गुस्से में आ जाना, भड़क जाना, है ना। दो वो एक कैरेक्टर है, मगर मैं रियल लाइफ में उतनी वैसी नहीं हूँ, मैं बहुत काम हूँ। कोई भी चीज़ करने से पहले मैं दो दफ़ा सोचती हूँ कि ये ऐसा है तो क्यों, अगर उसने ऐसा बोला तो क्यों बोला। तो मैं अपने आप को उसके जगह पे रख के भी सोचती हूँ जो ज़ीनत नहीं सोचती। तो मेरे हिसाब से ज़ीनत को सोचना भी नहीं चाहिए क्योंकि कैरेक्टर ख़राब हो जाएगा।
बिल्कुल।
उन्हें सब सोच समझ के बात करी तो आपको फिर एक सीरियल देखने को मिलेगा, आपको वो कॉमेडी नहीं आता। तो मेरे हिसाब से ये दो फ़र्क है स्वाति में और ज़ीनत में, मगर मेरे को दोनों से प्यार है।
बिल्कुल, अगर आप ज़ीनत से प्यार नहीं करेंगी तो आपके हाथ से खिचड़ी चली जाएगी।
<laughs> <laughs> राइट।
<laughs> तो बहरहाल आपकी ये मज़ेदार बातें और भी हम सुनेंगे और बहुत सारे वाक़यात भी सुनेंगे और आपकी फील्ड से जुड़ी बहुत सारी बातें भी हम ज़रूर सुनेंगे।
हम्म, ज़रूर
थोड़ा सा यहाँ पर मैं रोकना चाहूँगा।
ज़रूर।
तो नाज़रीन, इस दिलचस्प गुफ्तगू का हम सिलसिला जारी रखेंगे एक मुख्तसर से वक्फ़े के बाद।
नाजरीन, Siasat TV की ताज़ा तरीन ख़बरें, मुशायरे, मजहबी प्रोग्राम्स और दीगर तफरीही प्रोग्राम्स देखने के लिए आप हमारा मोबाइल ऐप Playstore से डाउनलोड कर सकते हैं। इसके अलावा यूट्यूब और फेसबुक पर आप Siasat TV का रास्त टेलीकास्ट भी देख सकते हैं। यूट्यूब पर Siasat TV सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन पर क्लिक करें ताकि नए वीडियोस आप तक फौरी तौर पर पहुंच सकें।
वक्फ़े के बाद आप सभी का हम खैर मकदम करते हैं Hyderabadi Sitare प्रोग्राम में। आज हम बात कर रहे हैं यूट्यूब चैनल का जाना पहचाना नाम जिन्हें आप और हम Swati Mandal के नाम से जानते हैं। गोल्डन हैदराबादीज़ में आप जो जीनत का करेक्टर निभाई हैं, लोगों ने काफ़ी पसंद किया। तो बहरहाल ब्रेक से पहले आपने बहुत सारी बातों के ज़रिए हमें बताया कि भाई किस तरह आपने करियर की शुरुआत की और फिर अभी जो गोल्डन हैदराबादीज़ में आपको जो प्यार मिल रहा है, लोगों की तरफ से वाहवाह जो हो रही है, और वो सिर्फ और सिर्फ आपके लड़ाकूपन से मिल रही है या गुस्से वाली बीवी की वजह से मिल रही है, ये क्या आप मानती हैं?
हम्म। देखिए, मैं आपको दो चीज़ें इसके ऊपर बताना चाहूँगी कि आज आज की जो ऑडियंस है उनको इंटरेस्टिंग चीज़ देखना अच्छा लगता है। उनको ये अच्छा लगता है कि कहाँ, मतलब उनका अट्रैक्शन जिधर जा रहा है हम उनको वो दिखाते हैं। इसका ये मतलब नहीं कि यही चल रहा है दुनिया में, राइट right?
ओके।
जैसे कि आप देख लो कहीं पे भी कुछ ऐसा मतलब हंगामा चल रहा होता है, इंसान वहीं पे ना ऐसे रुक जाता है, एकदम से रुक के हाँ कुछ तो चल रहा है, देखेंगे देखेंगे। कुछ उनको हंगामा चाहिए होता है, आराम से प्यार से सुलझे हुए चीज़ें चले तो उसमें इंसान को इंटरेस्ट नहीं मिलता। मैं ये नहीं कह रही कि ऐसा होता नहीं है, इंटरेस्ट नहीं मिलता है। तो मेरे हिसाब से हमारी जो खिचड़ी है, बी मियाँ बीवी की जो नोकझोंक चलती रहती, वो हम इसलिए दिखाते हैं क्योंकि लोगों को मज़ा आता है। लोग ऐसा नहीं कि मियाँ बीवी हमेशा लड़ते ही रहते हैं, उनके बीच में प्यार मोहब्बत नहीं है, प्यार से बात नहीं करते। ऐसे कई हमको कमेंट्स भी हम आ, देखते हैं कि भाई ऐसा कैसा आप बीवी को बोल डाले और मियाँ से ऐसा कोई बात नहीं करते। खैर अपना अपना ओपिनियन है, मगर हम आपको हंसाने के वास्ते करते हैं, तो आप लोग आप पसंद कर रहे हैं इसलिए हम उसको और आगे बढ़ा रहे। अगर आप शुरू में सीजन वन में आपको नोकझोंक नहीं पसंद आता, हमारा इतना खिचड़ी जो है नहीं चल पड़ता या वायरल नहीं होता, तो हम शायद सीजन टू नहीं बनाते। पब्लिक चाह रही थी देखना तो हम बनाए। तो ये जो आप बोल रहे हो ना लड़ाकूपन की वजह से चल रहा है, हाँ वो है, लेकिन इसका ये मतलब नहीं कि हम चाह रहे कि लोग ये करे या ये नहीं कि यही कर रहे लोग तो हम उनको वो दिखा रहे, नहीं, ये देखने में उनको मजा आता है। अब हमेशा देखो आप भी कॉमेडी कैरेक्टर कर कर चुके हैं, करते हैं, आ, पर ऐसा नहीं ना कि आप हमेशा ट्वेंटी फोर इंटू सेवन हंसते रहते हो, हंसाते रहते हो। आपका भी सीरियस टाइम है, आप भी खाते पीते हो, सोते हो, काम करते हो, फिर हंसी मजाक करते हो। तो हंसी मजाक आपके एक एक डेली लाइफ का छोटा सा हिस्सा है, लड़ाई झगड़ा एक छोटा सा हिस्सा है। तो हम आपको वो दिखा रहे हैं जो आपको अच्छा लग रहा है, ये नहीं कि आप यही करो हमेशा। ना हम चाहते हैं आप ये करो, ना हम आप ये कर रहे हो करके हम उठा के दिखा रहे हैं। आपका इंटरेस्ट है तो हमारा इंटरेस्ट है, आप देखोगे नहीं तो हमारा चलेगा नहीं।
बिल्कुल नहीं।
सिंपल।
एक बात है स्वाति, जब आप इस तरह का जो करेक्टर निभाती हैं एज एन आर्टिस्ट, आपके साथ तो टैग लग जाएगा।
जी। हम्म।
आप डिफरेंट डिफरेंट रोल जिस तरह आपने बताया गुफ्तगू के दौरान आप करना चाहती हैं, लेकिन जब खिचड़ी वन और टू सीज़न करने के बाद आपके साथ तो वही टैग जोड़ दिया जाता है, तब आप क्या करेंगी?
हाँ। जी जी जी। करेक्ट। मैं आपको ये भी बताना चाहती हूँ, ये सही बात है। अब लोगों को देखिए दो चीज़ें होती है, पॉजिटिव ये कि लोगों को ये कैरेक्टर इतना अच्छा लग रहा है कि ये और वैसे ही मुझे देखना चाहते हैं कि ये ये जो है इनका जो कैरेक्टर है जीनत, लड़ाई झगड़ा नोक झोंक, इन्हों जब इरिटेट हो जाते, इन्हों जो शक्ल बनाते, वो चीज़ हमको अच्छी लगती है। मगर आपकी ये बात भी सही है कि शायद मुझे आगे चल के सब बीवी के रोल के लिए ही बोले या फिर ऐसे ही कैरेक्टर्स मुझे मिले नोक झोंक वाले। पर यही जो आइस है इसको तोड़ने के लिए जो है आ, मैंने रिसेंटली हैदराबाद डायरीज में भी मैंने किया हुआ है, आपने तीन एपिसोड देखे होंगे, जहाँ पे एक में मैंने एक्स गर्लफ्रेंड का कैरेक्टर किया है, फिर एक में मैं एज अ फ्रेंड मम्मी को मिलने गई हूँ गर्लफ्रेंड की तरह। तो जब जब मुझे मौका मिलता है मैं वो मौके को इस्तेमाल करती हूँ, क्योंकि एज एन आर्टिस्ट मैं भी नहीं चाह रही कि मैं एक कैरेक्टर में बन जाऊँ। एक मिनट आंटी। ओके गाइस, तो आज मेरे फ्यूचर मदर इन लॉ मेरे से रिश्ते के सवाल पूछने वाले हैं। Let's see how it goes. Okay, आप लोगों को भी ट्रेनिंग हो जाती। जबकि मेरे को पसंद है, मैं जीनत करती हूँ, मैं बहुत अच्छे से खुशी से करती हूँ। मैं कोई और एक कैरेक्टर मैंने किया दूसरे चैनल के लिए तो मैं उसको भी अच्छे से निभाती हूँ। तो मैं अपने आप को एक जगह पे ऐसे मतलब ना बंद नहीं कर रही हूँ कि यही कैरेक्टर है और मैं इसके अलावा कुछ नहीं कर सकती। तो जब जब टाइम मिलता है मैं करती हूँ। और मुझे मतलब अपॉर्चुनिटीज़ जो है, आप जो बोलते हैं मौका, मैं कोई मौका नहीं छोड़ती हूँ, अच्छे मौके मैं कभी नहीं छोड़ती हूँ। तो अभी तक शायद लोगों को पता चल ही गया होगा कि हैदराबाद डायरीज में आने से भी कि गोल्डन में अगर ये इतनी अच्छी बीवी का कैरेक्टर निभा सकती है तो यहाँ पे आके इसने एक नॉर्मल एक नॉर्मल लड़की का, एक गर्लफ्रेंड का, ऐसे भी कॉमेडी वाले कैरेक्टर्स इसने किए हैं। तो जहाँ जहाँ प्रूफ करने का मेरे को मौका मिल रहा है मैं कर रही हूँ। अच्छा ठीक है Shahrukh, it was nice meeting you. मेरा डेस्टिनेशन भी आ गया।
ठीक है, Bye, take care.
Bye Shahrukh. Tag ना लग जाए मेरे में कि इनको सिर्फ यही कैरेक्टर इनको अच्छा दिखता है या इन्हों यही कर सकते। ऑडियंस को अलग अलग टेस्ट देते रहना, नहीं तो फिर वो वो लेना भी नहीं चाहेंगे। नहीं यार इन्हें इसमें अच्छे दिखते, आई मेरे को वो नहीं चाहिए, मेरे को चाहिए ये बंदी किधर भी जाए ये बहुत अच्छा करती है, कोई भी कैरेक्टर करती है मस्त करती है।
चलिए एक सवाल, क्योंकि आप काफ़ी अरसे से गोल्डन हैदराबादीज़ या हैदराबाद डायरीज़ मुख्तलिफ चैनल्स में काम करती हैं, हम जो देखते हैं एक जो चैनल होता है उसमें एक कैरेक्टर इस्टेब्लिश होता है, उसका नाम होता है, जिसकी वजह से वो चैनल चल पड़ता है।
जी। हम्म। हम्म। राइट।
और भी कैरेक्टर उसमें आते हैं और चले जाते हैं, वो लोग भी अपना परफॉर्मेंस दिखाते हैं, लेकिन उनको उतना नाम नहीं होता।
हम्म। हम्म। जी।
आप क्या मानती हैं, क्या वो आर्टिस्ट उतना अच्छा कर नहीं पाते हैं? आप क्या मानती हैं?
मैं मानती हूँ कि आप अगर किसी चैनल में, चाहे आप लंबे अरसे से हो, आप सिर्फ दो, दो दिन के लिए आओ, आपको जो दिया गया है, चाहे वो दो लाइन क्यों ना हो, छोटा सा कैरेक्टर क्यों ना हो, आप अपना, अपना तरीका उसमें लगाओ, अपना लहजा डालो उसमें। ये नहीं कि आपको दो लाइन दिया गया है, आप वो, वो आया, आपने पढ़ा और आप अपना शूट करके निकल लिए। इससे ऑडियंस कहीं से इम्प्रेस नहीं होगी। आप देखेंगे कई, कई बार ऐसा होता है, कई एक्टर्स जो है एज एन वो कैरेक्टर उतना नहीं खुलता, पर उनके डायलॉग्स बहुत लोगों को याद रह जाता है कि अरे इन्हों ऐसा बोले थे, अरे तो रास्ते पे भी कभी मिले तो अरे भाई आप ना वो बहुत अच्छा बोले थे, राइट। तो मैं, मैं मेरे हिसाब से आप, आपने जैसा बोला कि एक टीम होती है, मगर टीम में खाली एक या दो लोग खिल के, खुल के दिख के आते, बाकियों का मेरे हिसाब से एक तो एज अ टीम आपको सही कैरेक्टर्स मिलना भी चाहिए, एज एन आर्टिस्ट आप सही कैरेक्टर्स पकड़ के करो, तो ये मेरे हिसाब से कोऑर्डिनेशन है, ये आर्टिस्ट की तरफ से भी होना चाहिए और टीम जो लीडर है या हैंडल कर रहा है उसकी तरफ से भी आना चाहिए, तब जाके एक टीम बनता। ये, ये नहीं होना चाहिए कि आप सिर्फ आप टीम में हो तो आपको कुछ तो एक हम करा देंगे, ये भी नहीं होना चाहिए कि हाँ मैं टीम में हूँ तो मैं कुछ भी कर लूँगा। उनका जितना आपको कंट्रीब्यूशन आप दे रहे हैं ना, आपको मिलना भी चाहिए। मेरे हिसाब से ये एक टीम को स्ट्रांग बनाता। आप इंडिविजुअल नहीं सोच सकते, टीम में जब आप हो खुद की भी देखो, टीम का भी सोचो, सिंपल। अब आंखें खोलो, सरप्राइज।
हाँ? Swati Mandal जी, आपने बताया कि भाई आप अपने कैरेक्टर के साथ इंसाफ कीजिए।
जी। हमेशा।
इंसाफ कब मिलेगा? जब आपको रोल दिया जाता है। तो आप ये तो नहीं कह सकते जो भी चैनल के माध्यम से आता है, जो टीम की तरफ से आता है कि ये मैं रोल नहीं करूँगी, नहीं करूँगा।
सही है। हम्म।
जो आपको दे दिया गया उसी में आपको बेस्ट करना है।
हम्म।
ये नहीं कि जो है आप अपने तौर पे उसमें चेंजेस लाएं या फिर अपने आप से क्या ठोसना है या क्या चीज़ करना है जिसकी वजह से ये कैरेक्टर ऊंचाई तक जा सकता है।
हम्म। राइट।
जो वो लोग दिए हैं उससे आप बेस्ट से बेस्ट दें, तभी आपका कैरेक्टर निकल के आएगा।
करेक्ट। सही बात है, करेक्ट।
मैं आपकी बात से पूरी सहमत हूँ, पर मैंने आपको ये भी बोला कभी कभी क्या होता है ना, आप एक एक कैरेक्टर को आप बहुत अच्छा आप निभा लिए, सेकेंड कैरेक्टर में जो है आप उतना अच्छा नहीं करे क्योंकि आपको कैरेक्टर पसंद नहीं आया। तो मेरे हिसाब से आप कोई कैरेक्टर नापसंद नहीं कर सकते, और अगर आप नापसंद कर रहे तो आप वो करो मत, मतलब आप वो कैरेक्टर ही मत निभाओ, सिंपल। लेकिन जैसे आपने कहा कि थोड़े लोग खिल मतलब दिखते, थोड़े नहीं दिखते, वो उनकी खुद की भी फॉल्ट होती है। और दूसरी चीज़ कि हमेशा आपको जो है ना कोई कैरेक्टर मिलता है या कोई लिखता है, आपको सोच के लिखता होगा, तो आपको उस पर जस्टिस करना चाहिए, जैसा आप बोले। मगर मैं ये भी कहूँगी कि कभी-कभी क्या होता है ना, थोड़े लोग टैलेंटेड होते हैं पर उनको वैसा कैरेक्टर मिलता नहीं है, तो जब जब मौका मिले आपको करना चाहिए। मैं ये कहूँगी कि आप जैसे बोल रहे हो कि आपको ये दिया है तो आपको ये करना पड़ेगा, आपको लग रहा है, आपको पसंद है, आप अपना बेस्ट दोगे तो आप करो। लेकिन हाँ, होता है अपना अपना चॉइस है कई लोगों का। अभी जैसे आप मुझे पूछोगे, मैं मैं काम अच्छा कैरेक्टर मैं कभी नहीं छोड़ूंगी, कोई भी कैरेक्टर हो, मेरे को लगा अच्छा है, मैं बेहतरीन कर सकती हूँ, लोगों को मैं हंसा सकती हूँ, या उस कैरेक्टर से जो भी जो भी मतलब जाता है वो कैरेक्टर, अगर गुस्सा है, गुस्सा दिला सकती हूँ, प्यार दिला सकती हूँ, तो मैं वो करूँगी। पर ये अपने हाथ में भी नहीं होता, आपके पास क्या काम आ रहा है क्या नहीं आ रहा है। लेकिन आप हमेशा यहाँ से ऑन रहो, आपको लगता है ये करोगे तो आप करो, ये कर सकते हो। लेकिन थोड़े लोगों का होता है कि नहीं करना है पर चलो अब कुछ काम नहीं है कर लेते हैं, उससे कोई फ़ायदा नहीं है, कोई काम नहीं है कर लेते हैं, मैं फिर नाम भी नहीं होता, कैरेक्टर नहीं खिल के आता, आप दिल से नहीं करते तो क्या फ़ायदा।
Swati Mandal, आप स्क्रिप्ट देखती हैं या टीम देखती हैं या आर्टिस्ट देखती हैं, आप क्या देखकर इस रोल को चूज़ करती हैं?
मैं सब ट्वेंटी ट्वेंटी परसेंट देखती हूँ, पर जो मैं अप, मेरे को जो ऑफर हो रहा है कि मेरे को क्या कैरेक्टर ये लोग चाहते हैं कि मैं प्ले करूँ उनके चैनल के लिए, चाहे वो कोई भी चैनल हो। एक तो होता है वर्क एनवायरनमेंट अच्छा होना चाहिए, लेकिन वो मैं नहीं जज कर सकती जब तक मैं एक बार काम ना करूँ। आप समझ रहे हो, जैसे कि अभी हो गया कि पहले मेरे को आएगा ऑफर कि ये कैरेक्टर है, आपको ये करना है, मेरे को कैरेक्टर पहली प्रायोरिटी कैरेक्टर है, कैरेक्टर समझ आया, हाँ इसमें दम है, मैं इसको और दिखा सकती हूँ, मैं करूँगी। सेकंड मेरे दिमाग में आता है टीम कैसी है, वो सबका अपना अपना बॉन्डिंग होता है, पर एक होता है ना कि एनवायरनमेंट कैसा है, काम कर सकते हो आप उनके साथ। जब आप एज एन आर्टिस्ट कंफर्टेबल नहीं हो तो आप क्या काम करोगे, और वो कैरेक्टर भी क्या वो करोगे, क्योंकि हमेशा आपको किसी ना किसी के साथ होना होता है। अभी जैसे कि मेरी और रज़ाक की खिचड़ी चलने का एक रीज़न छोटा सा ये भी है कि हमारी बॉन्डिंग बहुत अच्छी है, हमारा कोऑर्डिनेशन बहुत अच्छा है। रज़ाक को एग्जैक्टली मालूम है कि कब स्वाति को पिकअप देना है, मेरे को एग्जैक्टली मालूम है कि कब मैं पॉज करूँ, रज़ाक का टाइम आए। तो वो बॉन्डिंग हर किसी के साथ नहीं मिलती है। लेकिन इसका ये मतलब नहीं कि मैं किसी और के साथ काम नहीं कर सकती, लेकिन कंफर्ट इंपॉर्टेंट है। तो मैं टीम भी देखती हूँ, पर सबसे पहले मैं अपना कैरेक्टर देखूंगी कि बंदा मेरे को स्ट्रॉन्ग कैरेक्टर देता है कि नहीं देता है। टीम मैं सेकंड देखूंगी।
तो ये है।
अच्छा, लेकिन स्वाति, अभी आपने जीनत का कैरेक्टर निभाया, एक्स गर्लफ्रेंड का निभा लिया और बहुत सारे, शायद मैं समझता हूँ, अ, दो चार कैरेक्टर आपने बखूबी निभा लिए।
हम्म। निभाया, हाँ। हम्म। जी।
अभी आपके दिल में क्या ख्वाहिश है कि किस तरह के आप रोल करना चाहती हैं या आपको किस तरह के रोल पसंद हैं, उस बारे में आप ज़रूर बताएँ।
जी, तो अम, मेरे को बहु- बहुत ज़्यादा जो कैरेक्टर्स हैं उनके साथ मेरे को अलग-अलग ट्राई करना अच्छा लगता है। जैसे कि आप देखोगे, जैसे अपने इतने सारे यूट्यूबर्स हैं अपने इंडस्ट्री में, सबका कुछ ना कुछ वो एक नया कैरेक्टर लेके आते हैं। जैसे अ, रज़ाक है, रज़ाक का एक नया कैरेक्टर अभी आ रहा है लड्डू, हाँ वो गाँव का कैरेक्टर है, लैंग्वेज उसकी अलग है। अ, शहबाज खान जाने जाते हैं अपने नूर भाई के कैरेक्टर के लिए, है ना। शाहरुख अ, अपने जो टीम के साथ जो मियाँ बीवी का है उनका वो फेमस है। लेकिन ये इन लोगों का क्या है, ये अपना अपना अलग अलग ट्राई करते रहते हैं कैरेक्टर्स। लेडीज में जैसे अगर आप मुझे पूछो, हमारे पास ज़्यादा ऑप्शन नहीं है अगर मैं कहूँ, क्योंकि हम लिखते नहीं हैं। तो आप जैसे मुझे कह रहे हो ना कि आप क्या करना चाहेंगी, अगर मैं करना भी चाहूँ मैं नहीं कर सकती हूँ, क्योंकि फॉर एग्जाम्पल मेरे दिमाग में है लेडी डॉन, एग्जाम्पल मेरे को करना है लेडी डॉन, अगर कोई मेरे लिए लिखेगा नहीं, अगर कोई मेरे को ऑफर देगा नहीं, तो मैं कैसे करूँगी? आप समझ रहे हो?
नहीं, इस चैनल के ज़रिए तो आप बता सकती हैं ना, आपकी ख्वाहिश जो है वो आप, मैं इसीलिए तो आपसे पूछ रहा हूँ।
हाँ। हाँ, तो नहीं, मेरे को तो हर, मेरे को हर तरीके का कैरेक्टर ट्राई करना है। जैसे कि अभी अ, दुबई का शेख होता है, राइट? तो उसी में उसका ऑपोजिट भी कुछ होता होगा ना, फीमेल में शेख नहीं होती है?
शेख नहीं तो नहीं।
नहीं होती?
<laughs>
क्या होता है फिर शेख की बीवी क्या होती है?
शेख की बीवी रहेगी भाई, शेखानी है।
शेखानी है?
<laughs> ये अच्छे है।
चलो भाई।
चलिए, हाँ, तो शेख की बीवी का कैरेक्टर आप,
<laughs> हाँ, शेख की बीवी हो गई फिर
तो उस, उसके लिए तो लैंग्वेज सीखनी होगी।
तो हाँ, तो मैं लैंग्वेज,
तो थोड़ा बोल के बताइए, क्या जाता तुम, क्या करता तुम?
हाँ। <laughs> देखिए, हाँ नहीं, मैं जो ये अ, शेख है, शेख है, हाँ शेख ही है, तो इनका मैं कभी कभी ऐसे मिमिक करती हूँ, मगर मेरे को शेखानी का नहीं पता है, वो भी सेम ही बात करते होंगे।
हाँ बताइए। <laughs> ओके ओके, हाँ।
हाँ, तो सही अल्लाह हबीबी तुम क्या करती, तुम अकेले जाती, हम तुम्हारे साथ आती, हम तुम्हारे घर को आती, मगर हम हमारे ऊँट में आती, हम तुम्हारे कार में नहीं आती, हम दुबई से आती तो हम ऊँट में आती, हम हमारे ऊँट को पार्क करती, तुम्हारे घर में जगह नहीं होती, या अल्लाह हबीबी हम तुम्हारे घर को नहीं आती, तुम्हारे घर में पार्क करने की जगह नहीं होती। अ, बस बस मेरे को ऐसे नए नए लैंग्वेजेस, कैरेक्टर्स, बहुत ऐसे एक्सेंट।
<laughs>
अभी आप मेरे को बोलोगे जैसे कि अम, कोई एक ऐसे तेलुगु डायरेक्टर्स या ऐसे कुछ होते हैं, सबका अपना अपना एक तरीका है, एक्सेंट है अलग अलग, मेरे को अच्छा लगता है। और मैं जब प्ले करूँ और लोग तारीफ करें एज एन आर्टिस्ट, आपको भी मालूम है जब वाहवाही होती है तो किसको नहीं पसंद आएगा? मैं चाहती हूँ कि लोग मेरे को अलग अलग कैरेक्टर्स ऑफर करें।
वेला हबीबी आते जाते कभी भी।
हाँ नहीं, और मैंने एक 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 रील भी बनाया था इंस्टा पे जो बहुत वायरल हुआ, मेरी आवाज़ नहीं थी बट मैंने वो किया था। उसमें ऐसा था कि वाला हबीबी हम नहीं सुधरेगा कभी भी।
<laughs> अच्छा अच्छा।
तो ये सब हाँ छोटे मोटे चीज़ें अच्छे लगते हैं। तो हाँ I am open for any character, बस उसमें स्कोप होना चाहिए कि मैं अपनी एक्टिंग दिखा सकूँ, तो मैं करूँगी अच्छे से अच्छा कैरेक्टर। ऐसा कोई ऐसा खास कोई नहीं है कि मेरे को ऐसे कैरेक्टर्स दो, मैं कुछ भी कर सकती हूँ।
चलिए, बड़ी खुशी की बात है, हम भी यही चाहेंगे कि आप हर तरह का रोल निभाएं, है ना।
जी। हम्म।
तो बहरहाल वक्त इस बात की इजाज़त नहीं देता कि बहुत सारी बातें और भी की जा सकें, लेकिन चलते चलते आखिर में जो नौजवान इस फील्ड को अपने करियर के तौर पर चुनना चाहते हैं, उनके लिए आप क्या पैगाम देना चाहेंगी?
राइट। हम्म। तो अ, आप जैसे मेरे को पूछे कि अ, कोई भी नौजवान जो नए नए लोग हैं जो आना चाहेंगे इंडस्ट्री में, मैं उनको सिर्फ एक चीज़ बोलना चाहूँगी कि आप लोग सबसे पहले इंडस्ट्री को अपना माने। अपना मानने का ये मतलब होता है कि ऐसा नहीं है कि आप आ जाओगे और आपको सब welcome करेंगे। एक चीज़ होता है कि आप अपना टैलेंट दिखाओ, अपने टैलेंट दिखाओ और अपने टैलेंट से नाम कमाओ। अगर आप में टैलेंट है और आप टैलेंट से नाम कमाते हो, वो आपसे कोई नहीं छीन सकता। अगर आप किसी के बदौलत, किसी के भरोसे आ रहे हो, चल रहे हो, तो वो दो दिन दिन की आपकी चांदनी होती है, उतना सा सक्सेस होता है, उतना सा नाम होता है। अगर आप अपने टैलेंट से करते हो, आप में, आप सबसे पहली चीज़ अपना टैलेंट जो है वो दिखाओ। और अगर थोड़ा बहुत आपको लगता है नहीं मुझको और अपने आप को तराशना है, तो तराशो और फिर आओ, क्योंकि यहाँ पे एक दो चांस मिलते हैं, हमेशा चांसेस नहीं मिलते हैं, तो ज़्यादा गलतियाँ करने का हमारे पास ऑप्शंस भी नहीं होता है। तो I wish जो भी आप आना चाहते हो आप लोग आओ, हमारी हैदराबाद इंडस्ट्री जो है नाम बहुत आगे कमाए और हम में से कई लोग बॉलीवुड, टॉलीवुड, हॉलीवुड में जाए। मैं खुद चाहती हूँ और बहुत मेरे को प्राउड लगेगा, प्राउड होऊंगी मैं, प्राउड फील करूँगी अगर हमारे लोग में से लोग नाम कमाए तो और हमारी हैदराबाद इंडस्ट्री आगे बढ़ेगी। तो आप सबका welcome है एंड प्लीज़ अपने आप को बहुत अच्छे से तराश के आओ कि लोग बोले कि वाह हैदराबाद से क्या क्या कौन कौन नहीं आ रहे यारो।
<laughs> चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया, आप आई, इतना वक्त दिया, बहुत अच्छी अच्छी बातें बताई। Thank you very much.
आपका शुक्रिया, आपने मेरे को बुलाया और अ, इतनी अच्छी आपने मतलब सवाल पूछे और मैंने मतलब ऐसी चीज़ें जो लोग जानना चाहते थे आपके ज़रिए मैंने लोगों को बता दिया है। I hope अगली बार दोबारा आपसे मुलाकात होगी और तब आप बोलेंगी वाह स्वाति आप तो हीरोइन बन गई।
बिल्कुल। <laughs> बिल्कुल, हम भी यही उम्मीद रखेंगे।
<laughs> Thank you.
Thank you. तो नाजरीन, आज के लिए इतना ही। ऐसे ही सितारों के साथ आपकी और हमारी मुलाकात होगी Hyderabadi Sitare प्रोग्राम में। आप अपने दोस्त और होस्ट के बी जानी को इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।